मंगेश यादव कहा रहते हैं? मंबईश यादव का परिवार? क्या मंगेश यादव के परिवार ने सहनभूती बटोरने के लिए बनाई थी मंगेश यादव को उठाए जाने की कहानी? अगर मंगेश के परिवार का दावा सही तो फिर 3 सितंबर की राज जौनपुर में जब पुलिस मंगेश के घर पहुँची तो परिवार ने उसके मुंबई में होने की बात क्यूं कही गुरुवार को यूपी पुलिस ने मंगेश यादव एंकाउंटर और सुल्तानपुर लूट से जुड़े बड़े खुला से किये हैं आईए आपको बताते हैं उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी खबर के बारे में पूरी कहानी अमर जालत उत्तर प्रदेश पर नमस्कार मेरा नाम है उत्कर शत्रुवेदी अब आपको इस पूरी घटना के बारे में विस्तार से बताता हूँ उत्तर प्रदेश में चर्चा का विशय बन चुका सुल्तानपुर लूट का केस और उसके आरोपियों की धर पकड़ के दौरान हुए मंगेश यादव के एंकाउंटर कांड में गुरुवार को एक बेहद बड़ा खुला सा हुआ यूपी पुलिस ने 3 सितंबर की रात को जौनपुर में मंगेश के घर पर उसकी मा और उसकी बेहन का वो वीडियो फोटेज जारी किया है जिसमें मंगेश के पिछले 2-3 महीनों से मुंबई में होने की बात कर रही है पुलिस ने दावा किया है कि घटना के बाद मंगेश की तलाश में जब जौनपुर पुलिस उसके घर पहुँची तो परिवार ने मंगेश के घर पर होने से इनकार कर दिया और कहा कि वो पिछले कुछ दिनों से मुंबई में है इस फोटेज के सामने आने के बाद अब मंगेश यादव के परिवार के उस दावे को गलत पताया जा रहा है जिसमें वो मंगेश को घर से उठा कर ले जाने और फेक एंकाउंटर की बात लगातार मीडिया के सामने कर रहे हैं यूपिय पुलिस के डीजीपी प्रिशान्थ कुमार और एडीजी लोयन ओर्डर अमिताब यश्ट ने प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए उस फुटेज को जारी करके भी दिखाया जिसमें मंगेश यादव सुल्तान पुर में हुई सराफा लूट के लिए दुकान के अंदर प अंजाम दिया था जिसमें कुछ राज्य के बाहर भी शामिल है सुल्तान पुर में हुई वारदात से पहले दो बार उस सराफा दुकान की रेकी की गई थी और उसके बाद लूट की घटना को अंजाम दिया गया था मंगेश इस घटना में शामिल था पुलिस ने वीडियो पास मौजूद था ताकि अगर किसी भी तरीके के बैक अप की जरुवत पड़े कोई लूट रहे लोगों को रोकने की कोशिश करे तो ये उनका साथ दे सकें आईए अब आपको सुनाते हैं मंगेश यादव के परिवार के उस बयान को जो तीन सितंबर को पुलिस के पहु परिवार के कोंगे हैं मंगेश यादव मंगेश यादव कहा रहते हो नुवमभई कितने दिन से दो मेन दो मैने तो भट नहीं आए नहीं अए तो अब अब इसके उपर कर नो कडने हो लू तूटके तो अब आब काईदे सरहता है ना करता है मिया पर नहीं है किया नाम क्या है प्रिंस यादा प्रिंस यादा क्या लगती है सब्सक्राइब कर दो बार कहां से अच्छा कितने दिन से गए हैं बाहर अरे होई कि दो तीन नहीं से इस प्रेस कॉन्फरेंस में उत्तरप्रदेश के डीजी पी प्रशांत कुमार ने बताया कि सुल्तानपुर में हुए एनकाउंटर की मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दे दिये गए हैं और निश्पक्षता बनाए रखने के लिए इस पूरी घटना की जांच दूसरे थाने से होगी डीजी पी ने एक बार फिर ये बात दोराये कि यूपी पुलिस कभी भी किसी भी व्यक्ति की जाती उसकी धर्म को देख कर कोई कारवाई नहीं करती है कारवाई अपराधियों के खिलाफ होती है और ऐसे में उनकी पहचान से पुलिस की कारवाई का कोई सीधा असर नहीं पड़ता है या उसके आधार पर कारवाई नहीं की जा सकती अब जब कि उत्तरप्रदेश में इस एंकाउंटर और सुल्तानपुर कांड को लेकर लगाता सियासत गर्म है यूपी पुलिस यूपी स्टीफ के इस खुलासे के बाद क्या सियासी दलों का रुख कुछ बदलता है या फिर एंकाउंटर पर हो रही आरोप प्रत्यरोप की र पूरी घटना के बारे में इस वीडियो के बारे में अपनी राय को कमेंट बॉक्स में लिख कर जाहिर करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद